Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 15.3 के जो तीन क्वेश्चन हमारे बचे हुए हैं उन तीनों क्वेश्चन को हम कंप्लीट करेंगे। सो, जो पिछली क्लास थी, पिछली क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर वन और टू देखा था और साथ ही साथ जो Exercise 15.3 से रिलेटेड बेसिक्स हैं वो भी हमने समझे थे। तो पिछला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि पिछला वीडियो नहीं देखेंगे तो आज की क्लास में जो चीज़ें हम समझेंगे, जो क्वेश्चन समझेंगे वो आपको समझ में नहीं आएंगे, क्योंकि पिछली क्लास में मैंने बेसिक्स भी आपको समझाए थे। ठीक है, तो ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी पिछले वीडियो की, और ऊपर से लिंक नहीं मिलती है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक मेंशन कर दूंगी। बाकी जितने भी चैप्टर हमारे कंप्लीट होते जा रहे हैं सभी की playlist मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करते जा रही हूँ, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आसानी के साथ आप कोई भी चैप्टर देख सकते हैं। ठीक है, तो क्लास स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले यहाँ पर मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री पूरा नहीं लिखा है, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर थ्री को थोड़ा सा समझते हैं कि क्वेश्चन नंबर थ्री में हमको क्या बोला जा रहा है। <clears throat> An analysis of monthly wages paid to workers in two firms A and B, यानी कि यहाँ पर दो फर्म हमको दिए हुए हैं और उनमें जो भी वर्कर्स काम करते हैं उन्हीं से रिलेटेड यहाँ पर थोड़ी बहुत जानकारी दी गई है। ठीक है, सो यहाँ पर हमको बोला जा रहा है आगे belonging to the same industry give the following result. So यहाँ पर एक फर्म ए है और दूसरा फर्म बी है, उससे रिलेटेड कुछ वेजेस की जानकारी हमको दी हुई है, इंफॉर्मेशन दी हुई है। अब इसको थोड़ा सा समझे, क्वेश्चन में हमको दिया है नंबर ऑफ वेज अर्नर्स, मतलब कि यहाँ पर जो लोग भी काम करते हैं और काम करके उनको कुछ पैसा मिलता है। तो फर्म ए में इतने लोग हैं और फर्म बी में इतने लोग हैं। क्लियर? ठीक है, इसके बाद हमको जो दूसरी चीज दी है वो दी है mean of monthly wages, firm A में भी और फर्म बी में भी। अब इसका मतलब क्या हुआ, तो भाई यहाँ पर हमको बोला गया है कि मंथली वेजेस जो लोगों को मिलता है उन सभी का मीन फाइंड करा है, तो ये मीन वैल्यू है। ठीक है, mean of monthly wages firm A में भी 5253 है और फर्म बी में भी 5253 है, मतलब दोनों में जो मंथली वेजेस है उसका मीन सेम है। ठीक है, यहाँ पर इतने लोग काम करते हैं, यहाँ पर इतने लोग काम करते हैं। दूसरी चीज variance of the distribution wages. ठीक है, तो यहाँ पर फर्म ए के लिए वेरिएंस हमको दिया है ये और फर्म बी के लिए वेरिएंस हमको दिया है ये। ठीक है, अब इसके अंदर दो क्वेश्चन है, मैंने अभी सिर्फ पहला लिखा हुआ है। समझ में आ गई बात कि दो फर्म हैं ए और बी, उन्हीं के जो मंथली वेजेस हैं उन्हीं से रिलेटेड ये डेटा है। किस तरह का डेटा है मैंने आपको समझा दिया, और इस पर अब हमसे दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिया हुआ है। ठीक है, क्लियर, समझ में आ गई बात। चलो सो अब हम थोड़ा सा इसको समझेंगे।
सो, क्या बोला जा रहा है, विच फर्म ए और B pays larger amount as monthly wages. हमसे ये बोला जा रहा है कि जो फर्म ए है और बी है, दोनों में से कौन सा फर्म ऐसा है जो कि ज़्यादा अमाउंट पे करता है। समझ में आई बात, जो ज़्यादा अमाउंट पे करता है मंथली वेजेस में। क्लियर? तो अब ये हमको कैसे पता चलेगा भाई, हम क्या करेंगे कि फर्म ए मंथली वेजेस में कितना पैसा देता है और फर्म बी कितना पैसा देता है, दोनों का कैलकुलेट करेंगे और देखेंगे कि किस, कौन ज़्यादा पैसा दे रहा है। ठीक है भाई, कोई भी फर्म है, कोई भी कंपनी है, अगर उसमें मान लीजिए दस लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, तो ये तो हमको पता है कि भाई किसी की सैलरी कम है, किसी की ज़्यादा है, लेकिन उसका मीन हमने फाइंड कर लिया, तो ये मीन हमको दिया हुआ है। अब हमसे ये बोल रहे हैं कि वो फर्म अगर टोटल उसकी इनकम हमको फाइंड करनी है तो टोटल कितने लोग हैं, जैसे मैंने बताया टेन, उसमें जो दस लोग हैं वो काम कर रहे हैं, और जो मीन वैल्यू हमको दी है कि भाई इतना हमने मीन फाइंड करा है कि हाँ इतनी इनकम तो होगी ही होगी यहाँ के जो एम्प्लॉयज़ हैं, तो उस मीन वैल्यू से उन दस लोगों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको टोटल पता चल जाएगा कि कितना पैसा इन दस लोगों को दिया जाता है हर महीने। इसी तरीके से यहाँ पर भी हम क्या करेंगे कि फर्म ए का अगर हमको पता करना है कि मंथली बेसिस पे वो कितना पैसा दे रहा है, ठीक है, उसके वर्कर्स को, तो हम क्या करेंगे, कितने लोग हैं यहाँ पर फाइव एटी सिक्स, ठीक है, और मीन वैल्यू क्या है जो भी वो पे करता है फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री, तो हम क्या करेंगे दोनों वैल्यू का मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे हमको पता चल जाएगा कि इतने लोगों को हर महीने इतना पैसा टोटल ये जो फर्म ए है ये देता है। ठीक, इसी तरीके से फर्म बी के लिए फाइंड करेंगे। ठीक है, दोनों का पैसा पता कर लेंगे कि हर महीने दोनों कितना कितना पैसा देते हैं, जो ज़्यादा पैसा देगा वही हमसे पूछा कि कौन देता है ज़्यादा अमाउंट। ठीक, समझ में आ गई बात। चलो सो खैर ऑलमोस्ट क्वेश्चन हमारा खत्म ही हो गया है। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि यहाँ पर अब जो भी हम कैलकुलेशन करेंगे वो क्यों करेंगे। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर वन में हमको जो बोला गया उसके अकॉर्डिंग हम कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे फॉर फर्म ए। ठीक है, सबसे पहले फर्म ए के लिए फाइंड कर रहे हैं। So number of wages earner कितने हैं, मतलब कितने लोग काम करते हैं, फाइव एटी सिक्स। ठीक है, और मीन ऑफ Mean of monthly wages equal to 5253। ठीक है, अब हमको टोटल अमाउंट पता करना है कि मंथली बेसिस पे फर्म ए कितना इनकम, अ, सॉरी, कितना वेजेस जो है वो पे करता है। ठीक है, सो यहाँ पर हम लिखेंगे, सो जो फर्म ए है उसका मंथली वेजेस कितना है जो वो, अ, वहाँ पे काम करने वाले लोगों को देता है। तो टोटल कितने हैं वहाँ पर वर्कर्स, 586। ठीक है, और मीन वैल्यू कितनी है, 5253। ठीक है, तो इन दोनों का जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ये वैल्यू मिलेगी। ठीक है, clear. Unit tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, यानी thirty lakh seventy eight thousand two hundred fifty eight rupees जो है, इतना टोटल अमाउंट फर्म ए सिर्फ और सिर्फ सैलरी पर ही देता है। ठीक है, क्लियर। चलो, सो फर्म ए का पता चल गया, अब फर्म बी के लिए फाइंड करते हैं। सो सेम ऐसे ही करना है, तो मैं यहीं से स्टार्ट कर रही हूँ। ठीक है, सो फॉर फर्म बी, ठीक है, तो सेम ऐसे ही लिखना है। मैं डायरेक्ट क्या कर रही हूँ, कैलकुलेट कर दे रही हूँ कि इसमें नंबर ऑफ वेज अर्नर कितने हैं, 648, और जो मीन ऑफ मंथली वेजेस है, मीन ऑफ मंथली वेज है वो कितना है, 5253। ठीक है, इतने ही रुपीज है। ठीक है, तो आपको बिल्कुल जैसे इसको मैंने व्यवस्थित करके लिखा है, इसको भी वैसे ही लिखना है आपको। ठीक है, सो, सो जो फर्म बी है उसका मंथली वेजेस कितना देता है वो, टोटल कितने लोग काम करने वाले हैं, 648। ठीक है, और मीन वैल्यू कितनी है, 5253।
ठीक है, तो इनका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ये वैल्यू मिलेगी। तो आप यहाँ पर देखें कि फर्म ए जो है ये इतनी टोटल महीने में सैलरी देता है और फर्म बी जो है सैलरी मतलब वेजेस जो भी है, भत्ता या जो भी आप कह सकते हैं, तो जो भी सैलरी है वो इतनी देता है फर्म बी। तो अब आप खुद ही देख लीजिए कि फर्म ए 30 लाख दे रहा है, 30 लाख समथिंग कुछ, और फर्म बी जो है वो 34 यानी कि 34 लाख दे रहा है। तो क्लियर दिख रहा है हमको कि जो फर्म बी है वो ज़्यादा पैसे दे रहा है, ज़्यादा पैसे पे कर रहा है। क्लियर? सो हमसे पूछा था विच फर्म ए और B pays larger amount as monthly wages. ठीक है, सो जो फर्म बी है वो monthly wages as monthly wages ज़्यादा अमाउंट पे कर रहा है। सो यहाँ पर हम लिखेंगे so therefore firm B pays larger amount as monthly wages. Clear? समझ में आ गई बात? सो, इसमें सीवी फाइंड नहीं करना था, मीन फाइंड नहीं करना था, सिर्फ हमसे एक सिंपल सी चीज़ पूछी गई थी कि भाई फर्म ए और फर्म बी है, दो फर्म है, दोनों में से आ, हर महीने अपने एम्प्लॉयज़ को ज़्यादा पैसे कौन सा फर्म पे करता है। तो हमको पता था कि फर्म ए में इतने लोग हैं और मीन वैल्यू ये है, यानी कि जो भी वो पे करता है उसकी मीन वैल्यू ये है। तो हमने इतने लोगों में इसका मल्टीप्लाई करा जिससे हमको एक वैल्यू मिल गई कि हाँ महीने में वो इतना वेजेस पे करता है उसके जो भी एम्प्लॉयज़ हैं। ठीक है, इसके बाद फर्म बी में भी सेम था कि इतने लोग थे, इतना मीन वैल्यू थी, दोनों का मल्टीप्लाई करा जिससे हमको एक अमाउंट मिल गया कि हाँ इतना इतना वो पे करते हैं। तो इससे हमको क्लियर दिख गया कि भाई ये अमाउंट छोटा है इसके आगे, मतलब जो फर्म बी है वो ज़्यादा पे करता है। क्लियर, समझ में आगे बात? सो, यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है उसका फर्स्ट पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया है। नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री का ही सेकंड पार्ट देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो सेकंड पार्ट है उसमें हमसे पूछा जा रहा है विच फर्म ए और बी, यानी ए और बी दोनों फर्म में से कौन सा firm shows greater variability in individual wages, यानी कि यहाँ पर हमको ये बताना है कि variability किसकी ज्यादा है। क्लियर? और variability हम किससे पता करते हैं? सीवी से। ठीक है, coefficient of variation. तो coefficient of variation find करने के लिए हमको मीन चाहिए और स्टैंडर्ड डेविएशन। देखो coefficient of variation का फॉर्मूला होता है हमारा standard deviation upon mean into hundred.
ठीक है, क्लियर। और coefficient of variation जिसका ज़्यादा होता है उसकी variability ज़्यादा होती है और stability कम होती है, ठीक है, क्लियर। सो यहाँ पर तो खैर हमसे variability पूछी जा रही है, तो हम देखेंगे कि सीवी जिसका भी ज़्यादा होगा, फर्म ए और फर्म बी दोनों के लिए फाइंड करेंगे, दोनों में से जिसका सीवी ज़्यादा होगा उसकी variability ज़्यादा होगी, ठीक है। और एक चीज़ मैंने आपको बताई थी पिछली ही क्लास में कि मीन तो हमको यहाँ पर दिया हुआ है, फर्म ए के लिए मीन वैल्यू दी है, फर्म बी के लिए मीन वैल्यू दी है, और दोनों का मीन अगर आप देखें तो 5253, 5253। तो मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था स्टार्टिंग में ही, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले, कि अगर आपका जो मीन है वो इक्वल है, जिन दो को आप कंपेयर कर रहे हैं, यहाँ पर हम दो डेटा हैं, फर्म ए और फर्म बी का डेटा, दोनों डेटा को कंपेयर कर रहे हैं, तो फर्म ए में जो मीन दिया है वो और फर्म बी में जो मीन दिया है वो दोनों इक्वल हैं। और जब हमारा जो मीन होता है अगर इक्वल होता है दोनों डेटा का, तब मैंने आपको बताया था कि स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर भी हम बता सकते हैं variability या stability, ठीक, क्लियर। सो यहाँ पर हालाँकि मैं ये भी आपको फाइंड करके बता दूँगी, कोई दिक्कत नहीं है इसमें भी, लेकिन अगर जब आपका मीन इक्वल है तो फिर आपको सीवी फाइंड करने की ज़रूरत है ही नहीं, स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर भी हम variability और stability बता सकते हैं। चलो, सो यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले तो कि फॉर फर्म ए, ठीक है, इसका जो मीन है ये क्या है, तो ए फर्म की बात कर रहे हैं इसलिए हम यहाँ पर इस तरह से लिख देते हैं, ठीक है, मीन लेकिन किसका, ए का, ये हमको दिया है 5253, ठीक है। और हमको यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं दिया है, हमको वेरिएंस दिया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर आपको स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब कि सिग्मा फाइंड करना है तो स्क्वायर रूट ऑफ वेरिएंस कर लो, आपको स्टैंडर्ड डेविएशन मिल जाएगा, ठीक है। तो बस यहाँ पर हम यही करेंगे, वेरिएंस हमको दिया है, वेरिएंस से ही हम स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करेंगे। सो यहाँ पर वेरिएंस को हम सिग्मा स्क्वायर से शो करते हैं, तो वेरिएंस हमको दिया है 100, ठीक है, और हम फर्म ए को ही अभी सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो वेरिएंस हमको दिया है और अगर हमको स्टैंडर्ड डेविएशन यानी कि सिग्मा फाइंड करना है तो square root of variance, variance कितना है 100, ठीक है, 100 का स्क्वायर रूट 10, तो स्टैंडर्ड डेविएशन हमारा आ गया 10, लेकिन किसका, ए का, तो यहाँ पर भी सभी जगह आप ए लगा दीजिए, क्लियर, ठीक है। तो हमारे पास मीन आ गया, स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया फॉर फर्म ए, ठीक है। अब फर्म बी की बात करेंगे तो फॉर Firm B, firm B की बात करेंगे तो इसका जो मीन है तो यहाँ बी लगा दिया मैंने, ठीक है। इसका मीन भी वही सेम है 5253, ठीक है। इसका भी वेरिएंस ही हमको गिवन है, तो वेरिएंस मतलब कि सिग्मा स्क्वायर कितना है 121, ठीक है। और स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है हमारा, स्क्वायर रूट ऑफ वेरिएंस, तो वेरिएंस हमारा कितना है 121, 121 किसका होता है 11 का, ठीक है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन हमारा आ गया किसका, बी का, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्योंकि मीन दोनों के इक्वल हैं इसलिए स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर आप देखें तो स्टैंडर्ड डेविएशन ए का 10 है, बी का 11 है, मतलब 11 बड़ा नंबर है, तो जो फर्म बी रहेगा, ठीक है, उसकी variability ज़्यादा रहेगी। क्लियर? सो यहाँ पे आप लिख सकते हैं क्लियरली, अगर स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर आपको लिखना है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि since standard deviation of B is greater than standard deviation of A, so therefore B shows greater variability. ठीक, क्लियर? तो स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको सीवी फाइंड करना ही है तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ कि सीवी से कैसे करेंगे आप। सो, यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन नंबर 3 का सेकंड पार्ट है ये खत्म हो गया, क्योंकि मीन इक्वल है तो स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर हम बता सकते हैं कि किसकी variability ज़्यादा है, किसकी stability कम है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर जैसे कि सीवी अगर मान लीजिए फाइंड करना होता तो कैसे फाइंड करते, तो CV of A sigma A upon X bar A into 100। तो सिग्मा ए, सिग्मा ए मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ए कितना है 10, क्लियर, ठीक है। और सीवी ऑफ बी तो यहाँ पे sigma B upon X bar B into 100, तो यहाँ पे क्या आएगा, ये आएगा 1000 अपॉन 5253 और यहाँ पर आएगा 11 Hundred upon five thousand two hundred fifty three. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इससे जो वैल्यू आएगी वो छोटी रहेगी और इससे जो वैल्यू आएगी वो बड़ी रहेगी, ठीक है। तो वो आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो जो सीवी है, coefficient of variation है बी का, वो ज़्यादा बड़ा रहेगा, इसीलिए जो फर्म बी है उसकी variability ज़्यादा रहेगी, ठीक है। तो हालाँकि ये करने की आपको ज़रूरत नहीं है, इसमें रीज़न इसका क्या है कि मीन इक्वल है तो स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर हम हमारा आंसर कर सकते हैं। क्लियर, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर थ्री था उसका सेकंड पार्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया है। नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे next question, question number four. तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। सो पूरा नहीं लिखा है मैंने, सबसे पहले थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। The following is the record of goals scored by a team A, यानी कि एक टीम ए है जिसके जो मैचेस हैं, जो गोल का स्कोर है, वो सब इस टेबल में हमको दिया हुआ है, ठीक है। और आगे क्वेश्चन में बोला जा रहा है फॉर द टीम बी, और टीम बी के लिए इस तरह का कोई डेटा नहीं दिया है, हमको डायरेक्टली बोला गया है mean number of goal scored per match was two with a standard deviation 1.25 goals. यानी कि टीम बी के लिए हमको डायरेक्टली मीन दिया है, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, लेकिन टीम ए के लिए हमको डेटा दिया है। इस डेटा से सबसे पहले टीम ए के लिए हमको मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना होगा, ठीक है। आगे बोला जा रहा है find which team may be considered more consistent. तो कंसिस्टेंट या फिर stability, मैंने आपको बताया था कि दोनों ही वर्ड हैं अलग-अलग, बट मतलब वही है, ठीक है, कि इन दोनों टीम में से, टीम ए और टीम बी, इन दोनों टीम में से कौन सी टीम ज़्यादा कंसिस्टेंट है, ठीक है। तो जिसका भी सीवी कम होगा उस वो ज़्यादा कंसिस्टेंट होगी टीम, ठीक है। मतलब कि सीवी हम फाइंड करेंगे, लेकिन सीवी फाइंड करने के लिए टीम ए के लिए मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना होगा, और टीम बी का क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है। क्लियर, ठीक। तो टीम बी का हम लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन समझ में आया, टीम ए के लिए डेटा दिया हुआ है और टीम बी के लिए मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, तो टीम बी के लिए हमको कुछ फाइंड नहीं करना है। लेकिन अगर टीम ए का सीवी चाहिए तो हमको मीन भी चाहिए और स्टैंडर्ड डेविएशन भी चाहिए। तो मैंने आपको शॉर्टकट मेथड से भी मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना बताया। पिछले जो दो क्वेश्चन थे उनमें मैंने आपको जो स्टैंडर्ड डेविएशन और मीन है वो मैंने शॉर्टकट मेथड से ही समझाया था और कराया था, ठीक है। तो वो आपकी चॉइस है, क्योंकि यहाँ पर तो हमको कुछ बोला नहीं गया है कि आप इस मेथड से स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करिए, तो वो आपकी चॉइस है, आप जिस भी मेथड से करना चाहें। तो यहाँ पर आप देखें जो नंबर ऑफ गोल स्कोर्ड है, इसका मतलब क्या है कि ये हमको एक्स की वैल्यू दी है और नंबर ऑफ मैचेस है ये हमको फ्रिक्वेंसी दी है, डिस्क्रीट फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। तो बुक में तो आपके ये लिखा हुआ है, तो मैं इसको हटा के एक्स लिख रही हूँ, ठीक है, और ये हमारी फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब हमको मीन फाइंड करना है, तो मीन फाइंड करने के लिए हम बेसिक मेथड यानी कि जो हमारी डायरेक्ट मेथड है उसका यूज कर सकते हैं, summation F X upon summation F, ठीक है। और फिर आपकी चॉइस है, आपको जिस भी मेथड से मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना हो। तो एक फॉर्मूला और मैंने आपको बताया था स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करने के लिए, जिसमें आपको मीन फाइंड नहीं करना होता है। क्या बताया था मैंने आपको? वेरिएंस इक्वल टू बताया था वन अपॉन एन, ठीक है, summation F I X I का whole square minus bracket summation F I X I का होल स्क्वायर, ये, ठीक है। एक फॉर्मूला ये बताया था मैंने आपको, और यहाँ आएगा मल्टीप्लिकेशन में इधर एन, कैपिटल एन, ठीक। तो एक ये फॉर्मूला भी बताया था मैंने आपको वेरिएंस फाइंड करने के लिए, और अगर इसी पर आप रूट लगा देंगे तो इसी से आप स्टैंडर्ड डेविएशन भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी पर अगर हम इस तरह से रूट लगा देंगे तो ये हो जाएगा स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है, क्लियर। सो बस इसी फॉर्मूले से मैं कर रही हूँ, और आपकी चॉइस है, आप चाहें तो शॉर्टकट मेथड से भी कर सकते हैं, जिस भी मेथड से चाहें, ठीक है। तो चलो करते हैं। तो सबसे पहले तो ये x है, ये f है, हमको x का स्क्वायर की भी ज़रूरत लगेगी, तो स्क्वायर हम पहले ही कर लेते हैं। सो ये हो जाएगा ज़ीरो, वन का स्क्वायर वन, टू टू ज़ार फोर, थ्री थ्री ज़ार नाइन, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, और फ्रिक्वेंसी का सम ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, समेशन एफ आई, और यही होता है हमारा कैपिटल एन, ठीक है। तो अब हमको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, सबसे पहले तो F I into X I कर लेते हैं, क्योंकि ये मीन में भी हमारे काम आएगा, ठीक है। तो ये रहा एफ आई, ये रहा एक्स आई, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो zero into one zero, nine one ज़ार नाइन, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, ठीक है।
इन सभी को ऐड कर लिया तो ये मिल गया फिफ्टी, ठीक है। इसके बाद F I into X I square find करेंगे, तो ये रहा एक्स आई स्क्वायर और ये फ्रिक्वेंसी, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे। One into zero zero, nine one ज़ार नाइन, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट और फाइव नाइन ज़ार फोर्टी फाइव, सिक्सटीन थ्री ज़ार फोर्टी एट, ठीक है, क्लियर। सो ये भी आ गया। अब ये तो हम बाद में भी लिख सकते हैं क्योंकि ये तो हमको गिवन ही है, ठीक है, तो मैं इसको हटा दे रही हूँ अभी के लिए। तो for team A mean find करेंगे तो यहाँ पर भी हम छोटा सा ए लगा रहे हैं ताकि आपको समझ में आ सके कि मीन है बट किसका है, ये ए का है। तो फॉर्मूला होता है summation F X upon summation F. तो एफ एक्स का समेशन है फिफ्टी और एफ का समेशन है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो आपको फॉर्मूला लिखना है और फिर वैल्यू पुटअप करना है, मैंने डायरेक्ट कर दी, ठीक है। तो summation F I X I upon summation F, तो ट्वेंटी फाइव टू ज़ार फिफ्टी, तो मीन आ गया, ठीक है। अब तो यहाँ पे अब हम स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करेंगे। तो जो फॉर्मूला लिखा था उसमें थोड़ी सी मिस्टेक थी, ठीक है। सो, सिर्फ क्या था कि ये जो वन अपॉन एन था ये भी मैंने अंदर कर दिया था, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है हमारा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हमने फाइंड कर ली, मीन फाइंड कर लिया। अब हमको स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना है। सो फॉर्मूला वो है, मैं सिर्फ वैल्यू पुटअप करूंगी। तो ध्यान से देखें, one upon capital N, capital N का मतलब क्या होता है, फ्रिक्वेंसी का सम। सो वन अपॉन एन मतलब ट्वेंटी फाइव, क्लियर। अब square root of capital N मतलब twenty five into F I X I square का समेशन, तो F I X I square का summation one thirty minus F I X I का समेशन, एफ आई एक्स आई का समेशन फिफ्टी और इसका स्क्वायर, ठीक। बस इसको आपको सॉल्व करना है और आपको मिल जाएगा आपका स्टैंडर्ड डेविएशन किसका, टीम ए का, क्लियर। तो चलो इसको आगे सॉल्व करेंगे। तो इन दोनों का जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी और फिफ्टी का स्क्वायर तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है।
ठीक है, इसमें से ये माइनस करेंगे तो आएगा सेवन फिफ्टी। अब इसका स्क्वायर रूट फाइंड करते हैं तो डिवीजन मेथड से आपको करना है, ठीक है। तो इसका जब स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो ये आएगा twenty seven point three eight, ठीक है, और twenty five as it is, इसको डिवाइड करेंगे तो आएगा वन पॉइंट ज़ीरो नाइन, ठीक है। तो सिग्मा ए मतलब कि जो टीम ए है, ठीक है, उसका मीन हमारा रहा ये टू, ठीक, यहीं से मैं डायरेक्ट लिख देती हूँ एक्स बार ए कितना आया है टू, ये हमने फाइंड करा है, और सिग्मा ए मतलब कि जो टीम ए है उसका स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। अब टीम बी की हम बात करते हैं और फॉर्मूला लिखना है आपको, फिर वैल्यू पुटअप करना है, ठीक है। तो अब आप देखें जो टीम ए है उसका मीन टू है, स्टैंडर्ड डेविएशन वन पॉइंट ज़ीरो नाइन है और टीम बी का हमको दिया हुआ है, ठीक है, क्लियर। सो, अब हमको ये देखना है, यहाँ पर हमसे ये पूछा गया है कि जो दोनों टीम है, टीम ए और टीम बी, इन दोनों में से कंसिस्टेंट कौन सी टीम है। तो यहाँ पर फिर से अगर आप देखें तो टीम ए का मीन टू है और टीम बी का मीन जो हमको गिवन है वो भी टू है। तो जब मीन इक्वल होता है तो हमको सीवी फाइंड करने की ज़रूरत है ही नहीं, coefficient of variation, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर भी हम बता सकते हैं कि variability और stability किसकी ज़्यादा है। तो यहाँ पर देखें जो सिग्मा ए है मतलब टीम ए का स्टैंडर्ड डेविएशन वन पॉइंट ज़ीरो नाइन है और टीम बी का स्टैंडर्ड डेविएशन वन पॉइंट टू फाइव है। दोनों में से अगर आप देखें तो हमको बताना है कंसिस्टेंसी, और कंसिस्टेंसी कब ज़्यादा होती है, जब स्टैंडर्ड डेविएशन कम हो। तो जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन कम उसकी stability या कंसिस्टेंसी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो variability पूछी नहीं है, अगर variability पूछी होती तो टीम बी की variability ज़्यादा होती, ठीक है। हमसे पूछा है कि कंसिस्टेंट कौन सी टीम है, तो टीम ए का स्टैंडर्ड डेविएशन वन पॉइंट ज़ीरो नाइन कम है वन पॉइंट टू फाइव से, इसीलिए जो टीम ए है वो ज़्यादा कंसिस्टेंट होगी। क्लियर, ठीक है, समझ में आ गई बात। चलो सो यहाँ पर हम लिख देंगे। तो देखो ये टीम ए के लिए हमने फाइंड करा, टीम बी के लिए हमको गिवन था for team A given that this. तो अब हम यहाँ लिखेंगे कि सिंस सिग्मा ए मतलब ए टीम का standard deviation is less than sigma B यानी कि टीम बी का स्टैंडर्ड डेविएशन, तो standard deviation of A is less than standard deviation of B, so therefore Team A is more consistent than B. खत्म, समझ में आ गई बात, ठीक है। तो यहाँ पर सीवी फाइंड करने की जरूरत नहीं पड़ी। रीजन क्या था कि भाई दोनों का मीन अगर आप देखें तो दोनों का मीन सेम था, तो हमने स्टैंडर्ड डेविएशन के बेस पर बता दिया कि सिंस जो ए टीम का स्टैंडर्ड डेविएशन है is less than standard deviation of B, तो जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन कम होगा उसी की कंसिस्टेंसी या stability ज़्यादा होगी। तो हमको यही बताना था, ठीक है। सो नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। और ये हमारा था क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर मैं लिखना भूल गई, क्वेश्चन नंबर 4 था ये हमारा, ठीक है ना। और अगर इसी में अगर आपको सीवी भी फाइंड करना है तो वो भी मैं आपको करके बता देती हूँ कि coefficient of variation of A क्या हो जाएगा हमारा, टीम ए का, टीम ए का स्टैंडर्ड डेविएशन 1.09 अपॉन टीम ए का मीन 2 इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू फाइव ज़ार टेन, फिफ्टी से आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 54.50, ठीक है। और जो टीम बी है उसका फाइंड कर लेते हैं, तो स्टैंडर्ड डेविएशन 1.25 अपॉन 2 इंटू हंड्रेड, टू फाइव ज़ार टेन फिफ्टी, सो ये हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव जीरो, मतलब कि 62.50। तो यहाँ पर भी आप देखें कि जो ए है उसका सीवी कम है, बी टीम का सीवी ज़्यादा है, तो जिसका सीवी कम उसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा, ठीक है। तो कंसिस्टेंसी पूछी है तो हम यही देखेंगे कि सीवी कम किसका है। तो यहाँ पर भी देखें ए का सीवी कम है, इसलिए टीम ए ही जो है वो ज़्यादा कंसिस्टेंस होगी, कंसिस्टेंट होगी, ठीक, क्लियर। तो मैंने दोनों तरीके आपको बता दिए, लेकिन यहाँ पर ज़रूरी नहीं है क्योंकि देखें मीन दोनों का इक्वल ही है तो सीवी की ज़रूरत नहीं है, बट मैंने आपको बता दिया, ठीक। चलो अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5। तो जो क्वेश्चन नंबर 5 है ये हमारी Exercise 15.3 का लास्ट क्वेश्चन है, बट कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है तो बस ध्यान से समझिएगा, ठीक है। और थोड़ा बहुत इधर उधर, अ, डेसिमल में या नंबर में हो तो आप देख लेना अपने हिसाब से, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन में बोला जा रहा है the sum and the sum of squares corresponding to the length x, ठीक है। तो यहाँ पर हमको लेंथ जो है वो दी है और या फिर पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर इसको समझाऊंगी मैं। तो sum and sum of squares corresponding to length x and weight y of 50 plant products are given below. यहाँ पर ये डेटा हमको दिया हुआ है, ये लेंथ के लिए दिया है, ये वेट के लिए दिया है, और टोटल नंबर ऑफ प्लांट्स जो हैं वो 50 हैं। तो 50 प्लांट्स का डेटा हमको दिया हुआ है, ठीक है। जो प्लांट्स हैं उनकी जो लेंथ है, ठीक है, तो लेंथ का सम 50 प्लांट की लेंथ का सम, ठीक है, और जो लेंथ है उनकी स्क्वायर का सम दिया है, ये पूरा लेंथ दिया है, और वही जो 50 प्लांट है उनका जो वेट है, ठीक है, तो जि-, जितने भी 50 प्लांट हैं सभी का वेट लिखा और उन सभी का सम कर दिया, ठीक है, और जो उनका वेट था उस वेट का स्क्वायर का सम कर दिया, ठीक है। बाकी आप देखेंगे कि यहाँ पर भी हमको फ्रिक्वेंसी नहीं दी है, यहाँ पर भी फ्रिक्वेंसी नहीं दी है, मतलब ये जो डेटा है ये हमारा अनग्रुप्ड डेटा है, ठीक है। तो अनग्रुप्ड डेटा वाले फॉर्मूले लगेंगे यहाँ पर। आगे क्वेश्चन में हमसे बोला जा रहा है which is more varying the length और वेट। तो वेरिंग मतलब कि वही variability हमको बताना है कि वेट और लेंथ में ज़्यादा वेरिएबल कौन है, ठीक है। तो variability मतलब कि सीवी जिसका ज़्यादा होगा उसकी variability ज़्यादा होगी, और सीवी फाइंड करने के लिए मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना होगा। चलो, सो समझ में आ गई बात कि यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ प्लांट्स 50 हैं, तो टोटल नंबर ऑफ प्लांट्स 50 है मतलब एन हमारा है 50। इसीलिए यहाँ पर क्वेश्चन में आप देखेंगे तो I equal to one to N हम लिखते हैं, तो यहाँ लिखा है I equal to one to fifty, ठीक, I equal to one to fifty, ठीक है। तो हमारा एन हो गया 50। 50 प्लांट हैं, उनकी लेंथ का सम ये है पचासों के 50 प्लांट का, और जो लेंथ है उनका स्क्वायर करके सम कर दिया, ये डेटा है। इसके बाद वेट की बात करते हैं तो 50 जो प्लांट हैं उनका वेट लिखा और वेट का सम कर दिया, फिर वेट का स्क्वायर करा और फिर उनका सम कर दिया, और ये डेटा हमको दिया है। अब इसी में हमको बताना है कि दोनों में से variability किसकी ज़्यादा है, लेंथ की कि वेट की, ठीक है। तो हमको सीवी फाइंड करना होगा, और सीवी फाइंड करने के लिए मीन फाइंड करना होगा और स्टैंडर्ड डेविएशन। चलो करते हैं। सो, देखो अनग्रुप्ड डेटा का मीन हम कैसे फाइंड करते हैं। समेशन एक्स आई का मतलब यही है कि X one plus X two plus X three plus X four, but कहाँ तक, प्लस एक्स फिफ्टी। कितने प्लांट हैं, 50 प्लांट हैं, तो ये पहला प्लांट, दूसरा प्लांट, तीसरा, चौथा, और कहाँ तक कितने प्लांट हैं, 50 प्लांट हैं, इन सभी का सम है 212, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो इस तरह से हमको डेटा दिया दिया हुआ था X one X two X three X fifty. तो जो अनग्रुप्ड डेटा होता है हम क्या करते हैं कि सारा डेटा का सम कर देते हैं और डिवाइड कर देते हैं जितना भी डेटा है। तो नंबर ऑफ टर्म कितने हैं यहाँ पर 50, तो सभी का सम डिवाइडेड बाय 50, तो सम तो हमको दिया हुआ है पहले से ही, ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ प्लांट है 50, तो कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है। तो इसको तो मैं हटा देती हूँ। तो मीन, ठीक है, मीन क्या हो जाएगा हमारा, summation X I upon N, I equal to one to N की जगह पे कितना है 50, सो ये हो जाएगा two hundred and twelve upon fifty, so fifty fifty four jar two hundred, decimal लगाएंगे तो ज़ीरो लग जाएगा, तो फिफ्टी टू ज़ार हंड्रेड और फिर ज़ीरो, तो फिफ्टी फोर ज़ार टू हंड्रेड। तो मीन तो बड़ी ही आसानी के साथ आ गया, ठीक है। अब हमको फाइंड करना है स्टैंडर्ड डेविएशन, बट अब थोड़ा सा इसको समझ लें कि स्टैंडर्ड डेविएशन अगर फाइंड करना है, अनग्रुप्ड डेटा की बात कर रही हूँ, ठीक है। सबसे पहले वेरिएंस देख लेते हैं, स्क्वायर लगा मतलब वेरिएंस। तो सबसे पहले तो हम वेरिएंस फाइंड करते हैं। वेरिएंस मतलब कि sigma square equal to, formula मैं यहाँ लिख रही हूँ बट आपको लिखना है फिर वैल्यू पुटअप करना है, one upon N summation X I minus X bar का होल स्क्वायर और I equal to one to N, ठीक। अनग्रुप्ड डेटा में वेरिएंस फाइंड करने का फॉर्मूला, ठीक। तो वन अपॉन एन, एन कितना है टोटल नंबर ऑफ ट्री 50, ठीक। फिर summation I equal to one to N कितना है 50, तो यहाँ 50 लिख दिया हमने। फिर X I minus X bar का होल स्क्वायर, तो मैं होल स्क्वायर यहाँ पर ओपन, ओपन कर रही हूँ, ठीक है। आपको ये लिखना है, फिर इसके बाद इसको लिखना है, ठीक है। तो फॉर्मूला ओपन करेंगे <clears throat> तो ए स्क्वायर, ठीक है, minus two A B plus B square. समझ में आई बात? यहाँ पर हमने X I minus X bar के होल स्क्वायर में ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई किया है, ठीक है। तो फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, ठीक है। अब जो आपका एक्स बार है, एक्स बार तो आप पहले ही फाइंड कर चुके हैं, लेकिन इसकी वैल्यू अभी नहीं रखनी है, ठीक है, सबसे लास्ट में रखना है।
तो अभी वन अपॉन फिफ्टी तो रहने दो, सिग्मा अंदर जाएगा तो ले जाते हैं, तो ओ सॉरी समेशन अंदर जाएगा तो summation I equal to one to fifty X I square, ठीक। फिर अगली स्टेप माइनस टू और एक्स बार, ये दोनों कांस्टेंट है, टू एक्स बार, ठीक, क्योंकि एक्स बार हम पहले ही फाइंड कर चुके हैं, कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है। टू एक्स बार अलग कर लिया, एक्स आई के साथ समेशन लग जाएगा तो summation I equal to one to N X I, clear, ठीक है। अब आगे चलते हैं, तो ये फॉर्मूला मैं हटा रही हूँ, आपको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके पहले इसको नोट करो, उसके बाद ये स्टेप, फिर ये स्टेप, ठीक। अब क्या, हम्म, प्लस अब एक्स बार लगा है मतलब मीन है, तो ये भी हमारा कांस्टेंट है, और summation sorry summation I equal to one to fifty, ठीक है, और कुछ नहीं है मतलब कि यहाँ पर क्या है, वन है, ठीक, और ये ब्रैकेट लगा हुआ है, ठीक। चलो सो अब हम वैल्यूज पुट अप करेंगे तो ध्यान से देखना है आपको। Summation I equal to one to fifty X I square, ये वैल्यू हमको दी है, दी है तो लिख लेते हैं, ठीक है। और ये फिफ्टी अंदर ले जाते हैं तो सीधी सी बात है कि वन अपॉन फिफ्टी जो है ये ब्रैकेट के बाहर है, अंदर जाएगा तो इस टर्म में, इस टर्म में, इस टर्म में सभी जगह मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो nine hundred and two point eight और इसके अपॉन में आ जाएगा फिफ्टी, वन का मल्टीप्लाई होगा तो यही आ जाएगा, ठीक है। माइनस टू एक्स बार को एज इट इज ही रहने दो, अभी वैल्यू मत रखो। Summation I equal to one to N X I, I equal to one to fifty, X I की वैल्यू टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व, तो टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व इसके अपॉन में भी आएगा फिफ्टी, क्योंकि ये जो वन अपॉन फिफ्टी बाहर था ये यहाँ मल्टीप्लाई करा, यहाँ करा और यहाँ करा, ठीक। चलो आगे चलते हैं, प्लस एक्स बार स्क्वायर, ठीक है, रहने दो इसको। अब ध्यान दें भाई, वन को आप समेशन करेंगे कितनी टाइम, फिफ्टी टाइम, तो वन को फिफ्टी टाइम आप ऐड करेंगे तो one plus one plus one, fifty time add करेंगे कितना आ जाएगा, फिफ्टी, और इसके अपॉन में क्या है, फिफ्टी, ठीक। क्लियर, समझ में आ गई बात। अब आप देखें तो अगर आप आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से तो आपने कैंसिल कर दिया फिफ्टी से फिफ्टी, तो चाहे तो कॉमन लेके भी कर सकते हैं, मैं अभी डायरेक्ट कर रही हूँ, जो हम वाई वाला फाइंड करेंगे उसमें मैं आपको थोड़ा सा शॉर्टकट बताऊंगी। अब मैं सभी को कैलकुलेट करके लिख रही हूँ, ठीक है।
तो देखो हमने यहाँ से वेरिएंस मतलब सिग्मा स्क्वायर फाइंड करा है, ठीक है। तो कैलकुलेशन थोड़ी सी देख लेना क्योंकि डेसिमल के बहुत सारे सारे तक लिखा है मैंने, तो आप थोड़ा ध्यान से ही करना, ठीक है। और इधर उधर अगर थोड़ा बहुत हो तो आप देख लेना अपने हिसाब से। देखो मैंने क्या किया, यहाँ पे एक्स बार मतलब कि मीन की वैल्यू पुटअप करी 212 और अपॉन 50 चल रहा था, इसको सॉल्व करा तो ये मिला, और यहाँ 50 से 50 कैंसिल, एक्स बार मतलब 4.24 का स्क्वायर, तो ये आया। इन सभी को सॉल्व कर लिया तो वेरिएंस आ गया 0.0784। और अगर स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करना है, इसको तो अलग ही कर दो, तो स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब सिग्मा अगर फाइंड करना है तो स्क्वायर रूट ऑफ हम फाइंड करेंगे वेरिएंस, ठीक है। तो स्क्वायर रूट ऑफ 0.0784, तो इससे आपको मिलेगा 0.28 स्टैंडर्ड डेविएशन, किसका, लेंथ का। या फिर आप देखें यहाँ पर x से शो कर रहे हैं लेंथ को और वेट को y से, तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन और यहाँ छोटा सा x मैं बना देती हूँ, ठीक है। और यहाँ पे जो मीन है तो x के साथ छोटा सा x मैं बना देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये आया हमारा मीन और ये आया हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है, क्लियर। तो अगर आपको इसको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। एक बार और मैं आपसे बस यही कह रही हूँ कि ये जो कैलकुलेशन है इनको थोड़ा सा देख लेना, थोड़े बहुत एक आध डेसिमल का नंबर इधर उधर हो सकता है, ठीक है, क्लियर। सो यहाँ से लेंथ के लिए हमने मीन फाइंड कर लिया, ठीक है, और सबसे पहले वेरिएंस फाइंड करा और फिर वेरिएंस से हमने स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड कर लिया, ठीक है। अब हम वेट के लिए मीन फाइंड करेंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करेंगे, और इसको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। तो यहाँ पर लेंथ के लिए जो मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करा वो हमने साइड में लिख कर रख लिया है, ठीक है। अब हम वेट के लिए फाइंड करेंगे, तो देखें ध्यान से ज़रा। तो सबसे पहले तो मीन फाइंड करेंगे, तो ये y है तो y का मीन हम y बार से शो करते हैं, ठीक है, इक्वल टू, तो yi का समेशन हमको दिया है, ठीक है, तो y की अलग अलग वैल्यू है, y1, y2, y3, कहाँ तक, y50 तक, ठीक है। तो अगर इनका मीन हमको फाइंड करना है तो इन सारी की सारी वैल्यू को हम ऐड करेंगे, तो इनका जो समेशन है वो पहले ही हमको दिया हुआ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा 261 अपॉन, और टोटल नंबर ऑफ कितने ट्री हमको बोले गए हैं, प्लांट्स या ट्री जो भी है, ठीक है, तो 50। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ठीक है, तो ये आ गया आपका मीन, किसके लिए, वेट के लिए, ठीक है। अब हमको फाइंड करना है इसका वेरिएंस, तो सबसे पहले वेरिएंस फाइंड करेंगे, फिर उसका स्क्वायर रूट कर देंगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन मिल जाएगा, ठीक है। अब जैसे लेंथ के लिए हमने पूरा होल स्क्वायर ओपन करा और फिर कैलकुलेट करा, यहाँ पर आप एक चीज़ कर सकते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से भी आप फाइंड कर सकते हैं, आपको होल स्क्वायर ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और इससे करेंगे तो वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम वेरिएंस फाइंड कर रहे हैं और इसी पे आप रूट लगा देंगे तो आपको मिल जाएगा स्टैंडर्ड डेविएशन। चलो तो इसको सॉल्व करेंगे अब हम, तो वन अपॉन एन मतलब वन अपॉन फिफ्टी समेशन, और यहाँ I equal to one to fifty, I equal to one to fifty, तो Y I square, Y I square का समेशन 1457.6, ठीक है, माइनस वाई आई का समेशन, वाई आई का समेशन 261 अपॉन एन मतलब 50 का होल स्क्वायर। बस इसको कैलकुलेट कर लो, आपको वेरिएंस मिल जाएगा। तो अभी क्या आया है, वेरिएंस आया है, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर लगा है, ध्यान देना है ना, वेरिएंस आया है। अब हम स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करेंगे तो वेरिएंस पे आप रूट लगा दीजिए 1.904, तो ये आ जाएगा 1.38, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लेंथ के लिए मीन फाइंड करा, स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करा, वेट के लिए हमने ये मीन फाइंड करा और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करा। अब हमको यहाँ पर ये बताना है कि वेट और लेंथ में से variability किसकी ज़्यादा है, कौन ज़्यादा वेरिएबल है। तो जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन ज़्यादा होगा, ठीक है, सॉरी स्टैंडर्ड डेविएशन से नहीं देखेंगे, देखो मीन यहाँ पर 4.24 है और यहाँ पर 5.22 है, दोनों का मीन अलग अलग है, मतलब सीवी हमको फाइंड करना ही पड़ेगा। तो चलो करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर लेंथ और फॉर वेट, वेट के लिए हमने मीन फाइंड करा कितना 5.22 और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करा 1.38, ठीक है। अब variability चेक करने के लिए सीवी फाइंड करेंगे। सीवी किसका, लेंथ का, एक्स से शो करेंगे इसको, तो सिग्मा अपॉन एक्स बार, तो इसका सिग्मा मतलब कि स्टैंडर्ड डेविएशन है 0.28 अपॉन एक्स बार मतलब मीन 4.24, लेकिन आपको पहले फॉर्मूला लिखना है फिर वैल्यू पुट अप करना है, इंटू 100, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा 6.6। तो coefficient of variation of x मतलब कि लेंथ का coefficient of variation 6.6। अब coefficient of variation of y weight के लिए, तो इसका स्टैंडर्ड डेविएशन 1.38 अपॉन इसका मीन 5.22 इंटू 100। सो इसका coefficient of variation आया है 26.4। सो हमको बताना है कि दोनों में से variability किसकी ज़्यादा है या कौन ज़्यादा वेरिएबल है। तो यहाँ पर C V of x 6.6, C V of y 26.4, x मतलब लेंथ और वाई मतलब वेट, ठीक है। तो दोनों में से आप देखें सी वी 26.4 किसका ज़्यादा है, वेट का ज़्यादा है। कहने का मतलब ये हुआ कि जो वेट है उसकी variability ज़्यादा रहेगी, ठीक, क्लियर। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं since coefficient of variation of y, y मतलब weight, is greater than coefficient of variation of x मतलब लेंथ, तो coefficient of variation y is greater than coefficient variation of x, so therefore weight is more variable than length. Clear, समझ में आ गई बात। सो, यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या करा, जो लेंथ थी उसके लिए मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करा, ठीक है। फिर वेट के लिए हमने मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करा, ठीक है। दोनों में मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन अलग-अलग तरीके से बताया है, आपको जो तरीका ठीक लगता है आप उससे स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप स्क्वायर, होल स्क्वायर ओपन करके करें या फिर इस तरीके से करें, रिजल्ट आपको यही मिलेगा जब आप होल स्क्वायर ओपन करके कॉमन लेंगे तब भी, ठीक है। तो वैसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो लेंथ और वेट के लिए हमने यहाँ पर लिख लिया मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन। अब क्योंकि दोनों के मीन अलग-अलग थे, ठीक है, इसलिए हमने coefficient of variation फाइंड करा लेंथ के लिए और वेट के लिए। और क्योंकि variability बतानी थी किसकी ज़्यादा है, तो भाई सीवी हमारा वेट का ज़्यादा है, इसीलिए जो वेट है वो ज़्यादा वेरिएबल रहेगा, ठीक है। तो नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में बस इतना ही, क्योंकि यहाँ पर ये जो क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 5, ये हमारी Exercise 15.3 का लास्ट क्वेश्चन था। सो आई होप कि आज के जो क्लास थी इसमें हमने तीन जो क्वेश्चन किए हैं ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। बाकी और भी जो Chapter 15 में हमने जो सारे अलग-अलग कॉन्सेप्ट समझे हैं, सारे क्वेश्चन किए हैं, ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। वीडियो भी पसंद आया होगा आज का, और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिए। इसके अलावा अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।